हम अभी इलाज के बारे में बात करेंगे। आपको कैविटी बड़ी हो, यानी कि उंगली आराम से जा सकती है, वो कैविटी फिल करना जरूरी है, क्योंकि आपका इनेमल जो है वो इनेमल स्ट्रांग रहता है लेकिन डेंटिन सॉफ्ट रहता है। और आपको वो जो डेंटिन एक्सपोज हो गया है उससे ऊपर आप ब्रश करेंगे जोर से तो कैविटी बढ़ने वाली है। डेंटिस्ट एक्सपोज हो गया है उसमें आप वाइन, लाइन, लाइम सब जूस पियेंगे तो कैविटी बढ़ने वाली है। तो जब कैविटी बढ़ने से इन, इनेमल से डेंटिन, डेंटिन से नस तक चले जाएंगे तो आपको रूट कैनाल करना पड़ेगा। तो कैविटी फिलिंग करना जरूरी है, वो डेंटिस्ट करते हैं। जैसे कि आप इस चित्र में देखिए कि ये कैविटी है, डेंटिस्ट दांत को प्रिपेयर करते हैं, यानी थोड़ा शेप देते हैं और एक फिलिंग करते हैं जिसको कॉस्मेटिक फिलिंग करते हैं। उसमें चांदी सोना नहीं भरते हैं कि हंसने के बाद दिखाई देंगे, उसमें टूथ कलर रेस्टोरेशन, टूथ दांत का रंग का फिलिंग करते हैं, जिसकी वजह से जो डेंटाइनल ट्यूब्यूल्स है वो परमानेंटली ब्लॉक हो जाए और इनाम डेंटिन और नहीं कम हो जाए इसकी वजह से, फिलिंग की वजह से। तो फिलिंग करना जरूरी है if the cavity is big enough. तो ये हो गए इलाज, घर का इलाज टूथपेस्ट और डेंटिस्ट का इलाज है कैविटी फिलिंग। ये दोनों कब करना है, कैसे करना है, वो आपका डेंटिस्ट ही आपको बता दें। तो हाइपर सेंसिटिविटी के कारण जो है वो ब्रशिंग है, वो एबफ्रैक्शन यानी कि दांत के ऊपर दांत जोर से लगते हैं और दांत आप घिसते हैं, एट्रिजन है, ये कारण से आपको सेंसिटिव होती है। तो first and foremost is to remove the causative factor. आपको बार बार हाइपर सेंसिटिव नहीं होने के लिए आपको कॉजेटिव फैक्टर्स जो है वो कम करना जरूरी है और बंद करना जरूरी है, यानी कि ब्रशिंग बराबर करना है। आपको एट्रिजन यानी रात को दांत घिसते होंगे तो नाइट गार्ड पड़ना जरूरी है। आपको इरोजन होते तो be careful of drinking acidic fluid, liquid और एसिडिक फ्लूइड। और एबफ्रैक्शन हो तो डेंटिस्ट के पास जाके ऑक्लूजन यानी बाइट एडजस्ट करना जरूरी है। तो मैंने आपको बताया हाइपर सेंसिटिव का कारण क्या है, घर का इलाज बताया यानी टूथपेस्ट, डेंटिस्ट का इलाज बताया यानी फिलिंग, लेकिन ये सब आपके अच्छे रह जाएंगे if causative factor जिस वजह से आपको हाइपर सेंसिटिव हो गई है वो निकालना बहुत जरूरी है।
आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें, जिससे आपको हमारे डेंटल हेल्थ केयर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। लिव now, live healthy, सिर्फ सुश्रुता के साथ।